दोस्तों ट्वेंटी सिक्स ऑफ फरवरी 2021 काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुआ है निफ्टी में, लगभग साढ़े तीन परसेंट से भी ज़्यादा यहाँ पे गिरावट हुआ है। और यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि हम लोग को पोर्टफोलियो को प्रोटेक्ट करने के लिए Nestle India किस हिसाब से हेल्प कर सकता है। यहाँ पे मैं कंप्लीटली Technical Analysis करूंगा, because already fundamental analysis मैं कर चुका हूँ एक Video में, और उसी Video का Link मैं अपना जो कार्ड्स होता है वहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे जो Link शेयर आप लोग के साथ कर दूंगा, सो that आप लोग उसका फंडामेंटल एनालिसिस देख पाओ। और यहाँ पे इसी सीरीज में हम लोग बात करेंगे completely on the technical analysis, और मैं आप लोग को बताऊंगा कि शॉर्ट टर्म में टारगेट यहाँ पे क्या हो सकता है और आप लोग का जो पोर्टफोलियो है किस हिसाब से यहाँ पे आपको प्रोटेक्ट कर सकता है। तो एक ही रिक्वेस्ट है आप लोग का, एक ही सजेशन है कि कंप्लीटली Video को विदाउट स्किपिंग देखना है, because एक जो एनालिसिस होता है Technical Analysis दूसरे एनालिसिस के साथ अपने आप में इंटरलिंक्ड होता है। अगर कहीं पे स्किप आप लोग का हो जाता है तो पूरा स्टोरी समझने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है या आप लोग को थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है। तो यही मेरा सजेशन रहेगा कि आप लोग कंप्लीटली Video को जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, Market Delight में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ बात करने वाला हूं आज Nestle India limited के बारे में। जैसे कि सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि इसका क्वार्टरली रिजल्ट क्या बता रहा है। तो यहाँ पे 2020 दिसंबर में 483 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट, प्रॉफिट दर्ज किया है, और यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट था सितंबर 2020 में उसके हिसाब से थोड़ा सा कम आप लोग को दिख जाएगा, लगभग 100 करोड़ का कम दिख जाएगा। और यहाँ पे हम लोग को जून 2020 के हिसाब से भी थोड़ा सा आप लोग 4 करोड़ के आसपास का यहाँ पे कम दिख जाएगा। और मार्च 2020 में तो काफ़ी अच्छा किया था जो कि 525 करोड़ का। तो यहाँ पे टोटल 4 क्वार्टर के ऊपर अगर हम लोग बात कर ले तो अभी का सिचुएशन पे हम लोग काफ़ी कम नंबर पे है in the case of the Nestle India. तो वहां पे मार्केट थोड़ा सा रिएक्ट किया है और हम लोग को it is a opportunity ये मान के हम लोग को चलना है, इसको आज अपॉर्चुनिटी हम लोग को ग्रैब करना है। अगर आप लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखेंगे तो कंसिस्टेंटली आपका जो प्रोमोटर होल्डिंग वहाँ पे कांस्टेंट रहा हुआ है, कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है, बिल्कुल भी चेंजेस नहीं हुआ है। अगर एफ आई के होल्डिंग के ऊपर आप लोग बात करोगे तो एफ आई होल्डिंग काफ़ी अच्छा बढ़ा हुआ है, 12.84% तक आ चुका है। डी आई का होल्डिंग यहाँ पे काफ़ी कम घटा हुआ है, उतना ज़्यादा भी नहीं घटा हुआ है। और पब्लिक का जो होल्डिंग है वहाँ पे बहुत ही कम घटा हुआ है। तो यहाँ पे प्रोमोटर होल्डिंग जो है वो पूरा प्योर टू प्योर कांस्टेंट है, तो वो हम लोग का एक अच्छा खासा ट्रिगर पॉइंट हो सकता है इसमें Long term investment करने के लिए। तो और यहाँ पे अगर डेट के ऊपर बात किया जाए तो डेट यहाँ पे काफ़ी कम है, 147 करोड़ का डेट है और डेट टू इक्विटी रेशियो निकल के आता है 0.07। तो ऑलरेडी नेस्ले का ऑलरेडी डिमांड आप लोग को पता है, और यहाँ पे आ, किस हिसाब से नेस्ले को इंडिया मार्केट में एक्सेप्ट किया गया है वो भी ऑलरेडी आप लोग को पता है। तो मैं सीधा उतरता हूँ इसका Technical Analysis पे, और यहाँ पे मैं अगर बात करूँगा पूरा कंप्लीट अगर बात किया जाए जब जब भी लॉकडाउन खत्म होके ओपन शुरू हो गया आपका, जो भी उसको बोलते हैं उसका टेक्निकल टर्म मेरे को अभी याद नहीं आ रहा है, I am sorry for that. तो यहाँ पे जब भी ओपन अप शुरू हो गया, लॉकडाउन खत्म होना शुरू हो गया, वहां से गिरावट दिखाया हुआ है और बहुत ही ज्यादा गिरावट हो चुका है। लगभग यहाँ पे अगर बात किया जाए 18,727 से 16,000 तक पहुंच गया है, मतलब लगभग आप लोग बोल सकते हो कि सत्ताईस सौ रुपए तक यहाँ पे गिरावट आ चुका है। और यहाँ पे अभी के सिचुएशन पे मेरे हिसाब से जिस हिसाब से यहाँ पे इंटेंसिटी जनरेट हुआ था उस इंटेंसिटी में थोड़ा सा टूटता हुआ नजर आएगा और इसी लेवल में अगर हम लोग एंट्री लेते हैं in the case of the Nestle India, काफी लंबा टाइम तक हम लोग को काफी मुनाफा दिख सकता है। टारगेट क्या होगा मैं आगे आप लोग के साथ बात करूंगा, तो आप लोग वीडियो के साथ जरूर बने रहिए। तो उससे पहले हम लोग बाकी जो टाइम फ्रेम है उसमें भी हम लोग कुछ रिजल्ट देख लेते हैं। और वन वीक के हिसाब से आप लोग को दिखेगा कि एक जो गिरावट है इंटेंसिटी भी साथ में है और यहाँ पे वन मंथ के हिसाब से भी देखा जाए तो यहाँ पे भी नीचे आता हुआ नजर आ रहा है। तो ध्यान से थोड़ा सा आप लोग को यहाँ पे देखना है कि नीचे वाला जो पर्पल लाइन है जो कि thirteen exponential moving average in the case of the one month है, उसका नीचे आना काफी कम होता है in the case of the Nestle India. अगर भी नीचे आता है काफी बहुत ही ज्यादा नीचे नहीं आता, वहां से फिर बाउंस बैक करता है। और यहाँ पे जब भी नीचे आता है हम लोग को आज अपॉर्चुनिटी ही लेना चाहिए। तो उस हिसाब से देखा जाए तो सोलह हजार ये वाला लेवल आप याद रखिए, sixteen thousand level is the best level to entry inside the Nestle India limited, right. और दूसरा अगर बात किया जाए, मैं इसका जो इसके ऊपर क्यों बुलिश हूँ उसके ऊपर मैं बात कर लेता हूँ। यहाँ पे आपका जो ब्लू लाइन आप लोग को जितना दिख रहा है ट्वेंटी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, उसके नीचे आना बहुत ही कम स्टोरी में दिखाई देता है, चाहे आप पुराना जितना लंबा हिस्ट्री आप लोग देख लो। और यहाँ पे 45 डिग्री एंगल, 45 डिग्री स्लोप में इसका जो एंगल है ये कंटिन्यू कर रहा है और उसके नीचे आना मतलब हम लोग के लिए सेकेंड, फिर से मैं बता रहा हूँ, ये एक अपॉर्चुनिटी की तरह सामने नजर आ रहा है। तो यहाँ पे अगर आप लोग थोड़ा सा सेफ खेलना चाहते हो तो 16,000 लेवल का एक बार आप लोग वेट कर सकते हो। ऑलरेडी लगभग पहुंच चुका है सौ रुपए के आसपास का फर्क में है। अगर आप लोग यहाँ पे भी पिक करते हो देन कोई भी दिक्कत की बात नहीं है और आप लोग का रिस्क रिवार्ड के रेशियो के हिसाब से यहाँ पे काफी फेवरेबल हो सकता है। और हम लोग का जो फेवरेट है ये जो आ, हम लोग का टेक्निकल एनालिसिस का सबसे अहम पार्ट होता है, जो कि हम लोग का कैंडलस्टिक पैटर्न बोलते हैं हम लोग। तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा एक गैप डाउन ओपनिंग हुआ था, राइट। तो ये गैप डाउन ओपनिंग को भर्ती करने के लिए कभी ना कभी इसको आना ही है। तो उसके लिए हम लोग को यहाँ पे अगर टारगेट देखना है तो 17,000 in the case of the short term दिख जाएगा, क्योंकि 17,000 के आसपास के यहाँ पे ब्रेकडाउन आप लोग का जो गैप डाउन ओपनिंग हुआ है तो उसी गैप डाउन को यहाँ पे कंप्लीट करने के लिए जरूर आएगा। कब आएगा वो भी मैं आपको साथ बात करता हूं। तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा यहाँ पे दो जो दो ग्रीन कैंडल बना हुआ था उसके साथ वॉल्यूम सपोर्ट में नहीं था।
फिर उसके बाद गिरावट हुआ है और ये जो एक ही रेड कैंडल ये दोनों ग्रीन कैंडल को कंप्लीट कर दिया है। उसके बाद जो यहाँ पे जिस हिसाब से डोजी टाइप का कैंडल पर, पूरा तो डोजी नहीं बना हुआ है लेकिन डोजी टाइप का कैंडल बना हुआ है, यहाँ पे वॉल्यूम भी थोड़ा बहुत सपोर्ट में है, तो थोड़ा सा और गिरावट हो सकता है। इसलिए मैं बोला कि 16,000 और 100 रुपये तक के आसपास का गिरावट यहाँ पे हो सकता है। 16,000 का लेवल जब भी यहाँ पे टच करता है देन आप लोग को एक इन्वेस्टमेंट का अपॉर्चुनिटी काफ़ी अच्छा मिल सकता है in the case of the Nestle India. और टारगेट में जिस हिसाब से बता दिया कि शॉर्ट टर्म का टारगेट में यहाँ पे 17,000 का हो सकता है, तो 1,000 का टारगेट आप लोग एंजॉय कीजिए। लगभग यहाँ पे आप लोग को बहुत ही अच्छा मुनाफा मिल सकता है with in the 1 month, right. और तीसरा जो हम लोग का बहुत ही अहम भूमिका निभाता है दैट इज योर डाइवर्जेंस। तो यहाँ पे अगर डाइवर्जेंस के हिसाब से बात किया जाए तो लॉन्ग टर्म में आप लोग को एक दिख जाएगा कि हाई, हायर लो और यहाँ पे वॉल्यूम में आरएसआई में दिख जाएगा लोअर लो, जो कि एक कंप्लीटली बुलिश डाइवर्जेंस है। उसी बुलिश डाइवर्जेंस का अगर आप लोग फॉलो करते हो देन यहाँ पे एक जो हिडन बुलिश डाइवर्जेंस के हिसाब से यहाँ पे यही इसी लेवल से ही ऊपर उठना चाहिए और इसी लेवल से अगर यहाँ पे ऊपर चलता है देन आप लोग को काफ़ी अच्छा मुनाफा हो सकता है। और दूसरी बात यह है कि डिविडेंड जो तो, तो, आप लोग का नवंबर के आसपास में यहाँ पे डिक्लेयर हुआ था, तो अप्रैल के आसपास में फिर से डिक्लेयर हो सकता है जितना मेरा मानना है। तो उसको लेके अगर अप्रैल और मई के बीच में अगर देखा जाए तो यहाँ पे उसी डिविडेंड को अगर मार्केट रिएक्ट करता है देन वहाँ से ऐसे भी उछाल आ सकता है। देन इसको लेके अगर आप लोग बात करो तो ये भी एक हम लोग का एक बाइंग इंडिकेशन नज़र में आ रहा है in the case of the Nestle India limited. और जो चौथा चीज़ है बहुत ही अहम है जो कि निफ्टी के साथ कोरिलेशन कोएफिशिएंट है ना, वो आप लोग को दिख जाएगा 0.19, जो कि निफ्टी कहीं पे भी मूवमेंट करे यहाँ पे Nestle India को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। इसलिए मैं बोला अगर निफ्टी को डिफेंड करना है, निफ्टी का जो गिरावट हो रहा है उसको डिफेंड करना है, तो वहाँ पे आप लोग को बिल्कुल भी आप लोग को Nestle India में जरूर इन्वेस्ट करना चाहिए, सो दैट आप लोग का कहीं पे भी निफ्टी चला जाए, निफ्टी कहीं पे भी मूवमेंट करे, इसको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। नेस्ले अपने तरीके से अपने टेक्निकल चार्ट के हिसाब से ये मूवमेंट जरूर कर सकता है। और यहाँ पे मैं बात करूंगा आखिर में जो हम लोग को कंक्लूजन पे देने के लिए काफ़ी हेल्प करता है, that is your Heikin Ashi stochastic RSI. तो यहाँ पे अगर आप लोग बात करोगे देन यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गिरावट के बाद यहाँ पे ओवरसोल्ड जोन में आ चुका है। तो इसी ओवरसोल्ड जोन को अगर आप लोग नज़र में देखते हो, यहाँ पे थोड़ा सा ग्रीन सिग्नल आने के बाद इसमें काफ़ी ज़्यादा उछाल आ सकता है। तो मैं चाहता हूँ कि हम लोग यहाँ पे हम लोग का जो अपॉर्चुनिटी है इसको ग्रैब करें। और वन वीक के हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पे भी ओवरबॉट जोन में आ चुका है, कभी भी बाइंग सिग्नल आ सकता है, उसमें आप लोग को वेट एंड वॉच करने का कोई भी जरूरत नहीं है। ये लेवल ही सही है, हर लेवल आप लोग का जो मिलता है यहाँ पे आप लोग को सही हिसाब से मिल जाएगा। और वन मंथ के हिसाब से ऑलरेडी आने के लिए तगार में है, ऑलरेडी आ भी चुका था और यहाँ पे एंट्री भी कर चुका है आपका रेंज के अंदर, तो यहाँ पे भी एक उछाल नजर जरूर आ रहा है। तो हर एक जो हम लोग का टेक्निकल एनालिसिस का हर एक सेटअप अगर हम लोग को बुलिश सिग्नल देता है तो देर किस बात की। तो यहाँ पे Nestle India में अगर हम लोग इन्वेस्ट करते हैं तो निफ्टी कहीं पे भी जाए हम लोग को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, और ये एक अच्छा डिफेंटिव डिफेंसिव स्टॉक के हिसाब से यहाँ पे सामने नजर आ सकता है। तो ये था Nestle India का एक छोटा सा एनालिसिस। आप लोग को कैसा लगा मेरे को एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, कोई भी दिक्कत हो वो भी मेरे साथ बात कर सकते हो। अच्छा लगा तो जरूर लाइक करना और जो भी दोस्त लोग हैं उन लोग के साथ भी शेयर करना, सो that उन लोग को भी एक अच्छा इन्फॉर्मेशन मिल पाए। अगर कहीं पे दिक्कत हुआ वो भी मेरे साथ बात कर सकते हो और यहाँ पे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि कहाँ पे मेरे को और भी डेवलपमेंट करने का जरूरत है, सो that आप लोग का वैल्यू एडिशन पे कोई भी कमी महसूस ना हो। तो आज के लिए इतना ही। आपका अपना अपना फैमिली का और अपना पोर्टफोलियो का ख्याल रखते रहिए और अगले वीडियो के लिए मेरे को इजाजत दीजिए। Thank you, thank you so much.